Welcome to Zero Se Genius Tak. आज के एक और नए स्पेशल वीडियो क्विज टेस्ट में आपसे पूछे जाएंगे साइंस के 40 इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड सवालों को। तो आप इस वीडियो क्विज टेस्ट को ध्यान से खेलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, कौन सा विटामिन दूध में नहीं पाए जाते हैं? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। दूध में कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता है? सही आंसर हो जाएगा option number C, vitamin C. Question number 2, pituitary ग्रंथि मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि जो कहाँ स्थित रहती है? पिट्यूटरी ग्रंथि मानव शरीर के किस हिस्से में स्थित रहती है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मस्तिष्क में। क्वेश्चन नंबर 3, टीबिया नामक हड्डी मानव शरीर में कहाँ पाई जाती है? टीबिया नामक हड्डी मानव शरीर में कहाँ पाई जाती है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, टांग में। क्वेश्चन नंबर 4, एंजाइम सहायक होते हैं। एंजाइम सहायक होते हैं। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भोजन के पाचन में। क्वेश्चन नंबर 5 है, मानव रक्त में प्लाज्मा कितने प्रतिशत होता है? वीवीआई सवाल है। मानव रक्त में प्लाज्मा कितने प्रतिशत होता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लगभग 55%। क्वेश्चन नंबर 6, रोहा या ट्रेकोमा नामक बीमारी किस अंग में लग जाती है? ट्रेकोमा नामक बीमारी किस अंग में लग जाती है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ट्रेकोमा आंख की बीमारी है। क्वेश्चन नंबर 7, दूषित जल पीने से कौन सा रोग लग सकता है? दूषित जल पीने से कौन सा रोग लग सकता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हैजा। क्वेश्चन नंबर 8, थार मरुस्थल में किस प्रकार की वनस्पति उगती हैं? थार मरुस्थल भारत के राजस्थान में स्थित है और ये भारत के सबसे बड़े मरुस्थल है थार मरुस्थल। बट यहाँ प्रश्न क्या है? थार मरुस्थल में किस प्रकार की वनस्पति उगती हैं? बहुत अच्छे सवाल हैं। सही आंसर हो जाएगा option number B xerophytes. Question number nine है, प्रजनन संबंधी सूचना एकत्र रहती है। प्रजनन संबंधी सूचना कहाँ एकत्र रहती है? प्रजनन संबंधी सूचना कहाँ एकत्र रहती है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए डीएनए में। क्वेश्चन नंबर टेन, शरीर में ऑक्सीजन की पूर्ति किसके माध्यम से होती है? शरीर में ऑक्सीजन की पूर्ति किसके माध्यम से होती है? अच्छे सवाल हैं। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आरबीसी के द्वारा। आरबीसी के माध्यम से शरीर में ऑक्सीजन की पूर्ति होती है। आगे प्रश्न है, और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फ़ोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए। धन्यवाद। आगे सवाल है, किस रोग में रक्त का थक्का नहीं बनता है? किस रोग में रक्त का थक्का नहीं बनता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हीमोफीलिया नामक रोग में रक्त का थक्का नहीं बनता है। क्वेश्चन नंबर बारह, पौधे का प्रजनन अंग कौन सा है? पौधे का प्रजनन अंग कौन सा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी फूल। क्वेश्चन नंबर तेरह, सिल्क प्राप्त की जाती है। सिल्क प्राप्त की जाती है। सही आंसर आपको बताना है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कोकुन से। क्वेश्चन नंबर चौदह है, चेहरे में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? चेहरे में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी चौदह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, कानों में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? ये सभी सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एक दो सवाल आपके एग्जाम में आ ही जाते हैं। कानों में कुल हड्डियों की संख्या कितनी है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी छः। क्वेश्चन नंबर सोलह, जंतु जगत का सबसे बड़ा वर्ग कौन सा है? जंतु जगत का सबसे बड़ा वर्ग कौन सा है? सही आंसर हो जाएगा option number B Arthropoda. Arthropoda जंतु जगत का सबसे बड़ा वर्ग है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, केसिन प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है। केसिन प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? किसमें केसिन नामक प्रोटीन पाए जाते हैं? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दूध में। दूध केसिन प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है दूध। क्वेश्चन नंबर अठारह है, अधिकांश एंटीबायोटिक दवाइयाँ बनती है। अधिकांश एंटीबायोटिक दवाइयाँ बनती है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बैक्टीरिया से। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, मनुष्य के शरीर में सर्वाधिक पाए जाने वाला प्रोटीन होता है। मनुष्य के शरीर में सर्वाधिक पाए जाने वाला प्रोटीन होता है। सही आंसर हो जाएगा option number C collagen. Question number बीस है, फूलों का अध्ययन किया जाता है। फूलों का अध्ययन किया जाता है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए एंथोलॉजी में। फूलों का अध्ययन एंथोलॉजी में किया जाता है। आगे सवाल है, सोडियम धातु को डुबोकर रखा जाता है। कुछ सवालों को रिपीट कर देते हैं ताकि आपको और भी अच्छे से याद हो जाए। सोडियम को डुबोकर रखा जाता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी किरोसिन के तेल में। क्वेश्चन नंबर बाईस, निम्न में कौन सबसे हल्की गैस है? निम्न में कौन सबसे हल्की गैस है? सही आंसर हो जाएगा option number B hydrogen. Question number तेईस है, सोने के आभूषण बनाने में किस धातु को मिश्रित किया जाता है? सोने के आभूषण बनाने में किस धातु को मिश्रित किया जाता है? सही आंसर हो जाएगा option number D copper. Question number चौबीस है, सबसे भारी धातु कौन सा है? सबसे भारी धातु कौन सा है?
सही आंसर हो जाएगा option number B osmium. Question number 25 है, प्याज एवं लहसुन में गंध किसके कारण होती है? प्याज एवं लहसुन में गंध किसके कारण होती है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पोटेशियम के कारण। क्वेश्चन नंबर 26 है, हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत क्या है? हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत क्या है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कच्चा तेल। क्वेश्चन नंबर 27 है, किस गैस का प्रयोग सिगरेट लाइटर में किया जाता है? किस गैस का प्रयोग सिगरेट लाइटर में किया जाता है? सही आंसर हो जाएगा option number A butane. Question number 28 है, पेट्रोल एक मिश्रण है। पेट्रोल एक मिश्रण है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हाइड्रोकार्बन का। क्वेश्चन नंबर 29 है, किस अम्ल में ऑक्सीजन नहीं होता है? किस अम्ल में ऑक्सीजन नहीं होता है? सही आंसर हो जाएगा option number C hydrochloric acid में ऑक्सीजन नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर 30 है, वेल्डिंग में इस्तेमाल की जाने वाली गैसों में क्या होता है? वेल्डिंग में इस्तेमाल की जाने वाली गैसों में क्या होता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ऑक्सीजन एवं एसिटिलीन। क्वेश्चन नंबर 31 है, रबर को मजबूत और उछाल लायक बनाने के लिए इसमें क्या मिलाया जाता है? रबर को मजबूत और उछाल लायक बनाने के लिए इसमें क्या मिलाया जाता है? आंसर हो जाएगा option number C sulphur. Question number 32, carbon dioxide की कितनी मात्रा वायुमंडल में रहती है? कार्बन डाइऑक्साइड की कितनी मात्रा वायुमंडल में रहती है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 0.03%। क्वेश्चन नंबर 33, गोबर गैस प्लांट का आविष्कार किसने किया था? गोबर गोबर गैस प्लांट का आविष्कार किसने किया था? सही आंसर हो जाएगा option number A C V Desai ने। क्वेश्चन नंबर 34, साबुन के साथ तत्परता से झाग ना बनाने वाला जल कौन सा है? साबुन के साथ तत्परता से झाग ना बनाने वाला जल कौन सा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कठोर जल।
किस एसिड का उपयोग सीसा संचायक बैटरी में किया जाता है? किस एसिड का उपयोग सीसा संचायक बैटरी में किया जाता है? सही आंसर हो जाएगा option number A sulphuric acid. Question number छत्तीस है, पृथ्वी की आयु का आकलन किया जाता है। पृथ्वी की आयु का आकलन कैसे किया जाता है? सही आंसर हो जाएगा option number A uranium dating विधि द्वारा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, यूरिया का रासायनिक नाम क्या है? यूरिया का केमिकल नेम क्या है? सही आंसर हो जाएगा option number C carbamide. Question number अड़तीस है, वह तत्व जो ऑक्सीजन से प्रतिक्रिया नहीं करता है, वह तत्व जो ऑक्सीजन से प्रतिक्रिया नहीं करता है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आयोडीन। आगे सवाल है, मरकरी को किस धातु के पात्र में रखा जा सकता है? मरकरी को किस धातु के पात्र में रखा जा सकता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी लोहा। क्वेश्चन नंबर चालीस है, एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप होता है। एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप होता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एक सौ बीस अपॉन अस्सी। आपके लिए एक सवाल है, सबसे मजबूत मांसपेशी पाई जाती है। यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना होगा, वहां पे लिखना होगा क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। तो आप वीडियो पसंद आया तो शेयर भी कर सकते हैं, लाइक तो जरूर कर दीजिए और आप हमारे साथ रेगुलर रहिए। हम जो भी सवाल पूछेंगे वे आपके सिलेबस के हैं और आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी आप coaching school, tuition, self study जो भी करते हैं करते रहिए, साथ में हमारे वीडियो को भी रेगुलर देखा करिए। तो मिलता है फिर अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।